क्लास में हम अध्ययन करेंगे हैलोएल्केन और हैलोएरीन का पार्ट टू। पार्ट वन में हमने अध्ययन किया था, आज हम पार्ट टू में सेटजेफ नियम से अध्ययन करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम सेटजेफ नियम से अध्ययन करते हैं इस पार्ट टू का। चलते हैं अपनी क्लास में और पढ़ते हैं सेटजेफ नियम, उससे संबंधित जो रिएक्शन है उससे संबंधित प्रश्नों का अध्ययन करते हैं। देखिए सेटजेफ नियम जो है उसके बारे में बात करें तो सेटजेफ नियम के बारे में बात करते हैं तो ये नियम होता है कि जब किसी एल्किल हैलाइड का, जब किसी एल्किल हैलाइड का विहाइड्रोजनी, ठीक है, विहाइड्रोहैलोजनीकरण, विहाइड्रोहैलोजनीकरण किया जाता है तो वो एल्कीन ज़्यादा बनती है। तो एल्कीन क्या होती है, ज़्यादा बनती है, जिससे द्विबंध से जुड़े कार्बन पर अधिक एल्किल समूह जुड़े हों, उसे ही हम लोग सेटजेफ का नियम कहते हैं। जैसे इसमें सेटजेफ के नियम में अभिक्रिया करवाई जाती है केसीएन से, पोटेशियम साइनाइड से। तो चलिए इसकी अभिक्रिया को हम देख लेते हैं। देखिए ये लिखा भी है कि केसीएन से क्रिया कराने पर, तो ये इसका उदाहरण है, सेटजेफ नियम का ये उदाहरण है, ठीक है, केसीएन से क्रिया। तो केसीएन से क्रिया करने पर साइनाइड बनाता है, ये क्या बना देता है, साइनाइड देता है। तो देखते हैं, चेक कर लेते हैं अभिक्रिया को। ये देख लीजिए, ये बिना ग्रुप की अभिक्रिया है। एक्स मतलब आप जानते ही हो कि एक्स मीन कोई भी हैलोजन ग्रुप, हैलोजन ग्रुप में सी एल भी आता है, बी आर भी आता है, आई भी आता है, फ्लोरीन भी आता है, ये सारे हैलोजन ग्रुप में आते हैं, ठीक है। तो कुछ भी हम ले सकते हैं यहाँ पे। तो लिखा गई जो क्रिया हमारी है वो है आर सिंगल बॉन्ड एक्स मतलब एल्किल समूह इंटू एक हैलोजन ग्रुप, ठीक है, प्लस केसीएन से साथ जब हम इसकी अपक्रिया करवाते हैं तो सी एन एल्किल ग्रुप के साथ जुड़ जाता है, साइनाइड बना लेता है, और जो यक्स है ये एन के साथ अपक्रिया, ये के के साथ अपक्रिया करके के एक्स बना लेता है। देखिए वही अगर हम आर की जगह में ग्रुप मान लें, मान लीजिए, देखिए यहाँ पे देख लीजिए, आर की जगह में हमने ग्रुप मान लिया सी टू एच फाइव, ठीक है, एथिल ग्रुप मान लिया। एक्स की जगह में हम सी एल अगर मान लें तो जब अपक्रिया करवाएंगे तो इसके साथ C two H five C N बन जाएगा, ये बन गया हमारा, ठीक है, एथिल साइनाइड। अब देख लीजिए हमारा ये तो बन गया, अब हम के और सी एल की जब अपक्रिया बना कराएंगे तो बन जाएगा के सी एल, ठीक है। मतलब एक्स मीन्स होता है कोई भी हैलोजन आप ले सकते हो, यहाँ पे आई भी ले सकते हो, बी आर भी ले सकते हो, कुछ भी, इसलिए इस तरह से ये अपक्रिया दिखा दी गई, मतलब सारे सही होंगे, आप कोई भी ग्रुप लोगे, सी एल, बी आर, एफ और आई, आयोडीन, तो सारा ग्रुप सही होगा, ठीक है। तो इसलिए अपक्रिया पूरी ये लिख के दिखाई गई है, ठीक है। इसलिए अपक्रिया इस तरह से लिख के दिखाई गई है कि C two H five X मतलब कोई भी हेलोजन ग्रुप प्लस केसीएन के साथ अगर अपक्रिया करवाते हैं तो हमें ये साइनाइड के रूप में प्राप्त हो जाएगा, एथिल साइनाइड के रूप में। अब और क्या बनेगा, तो और बन जाएगा के एक्स, ठीक है, मतलब कोई भी ग्रुप एक्स हैलोजन युक्त बन जाएगा ये पोटेशियम, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं दूसरी रिएक्शन की। तो देखिए अगर दूसरी रिएक्शन जब हम ए जी सी एन से क्रिया कराते हैं तो भी आइसोसाइनाइड प्राप्त होता है, ठीक है, आइसोसाइनाइड प्राप्त होते हैं। अब देख लीजिए आइसोसाइनाइड यही जो सी एन होता है अगर इसे उल्टा कर दिया जाए, एन पहले लिख दिया जाए और सी बाद में लिख दिया जाए, ठीक है, तो इसे आइसोसाइनाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? आइसोसाइनाइड बोलते हैं। तो एजी से ए जी सी एन से क्रिया करने पर आइसोसाइनाइड बनते हैं। जैसे अपक्रिया की बात करें तो अपक्रिया हमारी है R single bond X plus A G C N, इन दोनों के बीच में जब हम अपक्रिया करवाते हैं तो बनता है R single bond N C और बन जाता है ए जी एक्स, ठीक है। यहीं पे अगर हम ग्रुप ले लेते हैं, ग्रुप ले लिया हमने तो ये बन गया C two H five X और ए जी सी एन, एक्स में आपको पता है कोई भी हेलोजन ग्रुप, ठीक है। यहाँ पे हमने अपक्रिया करवाई तो ये बन गया, इसी को हम बोलते हैं आइसोसाइनाइड। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये उसी का सी एन का उल्टा होता है, इसलिए आइसो लगा देते हैं, आइसोसाइनाइड, ठीक है। तो एथिल आइसोसाइनाइड बन गया और ये ए जी एक्स बन गया, ठीक है। तो इस तरह से अपक्रिया होती है ए जी एन, ए जी सी एन की जब हम क्रिया करवाते हैं, के सी एन, ए जी सी एन से जब हम क्रिया करवाते हैं एल्किल समूह की तो आइसोसाइनाइड ये बनाते हैं, ठीक है। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं। इसी से संबंधित ये प्रश्न है, उसको भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ये प्रश्न इसी से संबंधित है। यहाँ पे लिखा है एल्किल समूह, जो हैलोजन युक्त जो एल्किल समूह होता है उसकी क्रिया जब हम केसीएन से करने पर मुख्य पदार्थों एल्किल साइनाइड बनते हैं। मुख्य पदार्थ क्या बनते हैं? एल्किल साइनाइड बनते हैं। जबकि एजीसीएन से क्रिया कराने पर मुख्य पदार्थ एल्किल आइसोसाइनाइड बनता है। तो ऐसा क्यों होता है, ये पूछा गया है कि अगर हम केसीएन से अपक्रिया करवाते हैं तो एल्किल साइनाइड बनता है और जब हम एजीसीएन से अपक्रिया करवाते हैं तो मुख्य पदार्थ हमारा एल्किल आइसोसाइनाइड बनता है। ऐसा क्यों होता है? यहाँ पे देखिए अपक्रिया करके दिखाया भी गया है कि R single bond X plus KCN से तो ये बनता है, और जब हम करवाते हैं किससे, एजीसीएन से, यहीं पे अगर एजीसीएन कर देते हैं तो ये आइसोसाइनाइड बन जाता है। अभी पीछे हमने अपक्रिया की तो उसके बारे में आपको आंसर देना है। तो देखिए यहाँ पे हम बात करेंगे तो के सी एन जो है एक आयनिक यौगिक है, ये जलीय विलयन में साइनाइड आयन देता है। साइनाइड उभयदंती नाभिक स्नेही है, अर्थात इसमें कार्बन व नाइट्रोजन दोनों ही लोन पेयर प्रदान कर सकते हैं। कार्बन द्वारा लोन पेयर प्रदान करने पर ये R single bond C N का निर्माण होता है। इससे सी सिंगल बॉन्ड सी बंध ज़्यादा मजबूत होता है, जबकि नाइट्रोजन द्वारा जब हम लोन पेयर करते हैं, प्रदान करते हैं, तो वहाँ पे ये ग्रुप बनता है R single R single bond N C बनता है, ठीक है, ठीक है। तो इसमें सी सिंगल बॉन्ड एन जो बंद होता है वो दुर्बल होता है, अतः एल्किल साइनाइड जो होता है वो अधिक मात्रा में बनता है, ठीक है। वहीं पे अगर हम ए जी सी एन सहसंयोजक होने के कारण, ये सहसंयोजक होता है, इसके इसके कारण ये केवल नाइट्रोजन परमाणु लोन पेयर प्रदान कर सकता है, अतः यहाँ पे आइसोसाइनाइड प्रमुख उत्पाद बनते हैं। यही कारण होता है कि जब हम ए जी सी एन के साथ करवाते हैं तो आइसोसाइनाइड बनता है, और जब हम के सी एन के साथ अपक्रिया करवाते हैं तो क्या बनता है, साइनाइड ग्रुप अधिक मात्रा में बनते हैं, ठीक है। तो ये कारण होता है। आगे हम क्वेश्चन की बात करते हैं तो देखिए लिखा हुआ है सोडियम एल्कासाइड, एल्काक्साइड से क्रिया करने पर ईथर बनते हैं। अगर हम सोडियम एल्काक्साइड से क्रिया करते हैं एल्किल समूह की तो ईथर बनता है। देखिए ये है सोडियम एल्काक्साइड, ठीक है, यहाँ पे आर कोई ग्रुप रहेगा एल्किल समूह, ठीक है, आर मीन्स क्या होता है एल्किल समूह, तो एल्किल समूह तो वो तो रहेगा ही। यहाँ, यहाँ पे पूरा ये जो पूरा है इसको बोलते हैं सोडियम एल्कॉक्साइड, ठीक है। इसकी अभिक्रिया हम करवाएंगे एल्किल समूह से। जब इसकी क्रिया हम एल्किल समूह, हैलोजन युक्त एल्किल समूह से करवाते हैं तो ये क्या बन जाएगा, तो ये बना लेगा एन ए एक्स, ये सोडियम एक्स हैलोजन के साथ मिलकर बना लेता है एन ए एक्स, और जो बचेगा वो बना लेगा ईथर, ठीक है। जब दो कंपाउंड सेम सेम इधर उधर लगे हुए होते हैं, बीच में सिंगल बॉन्ड ओ लगा होता है तो उसे ईथर बोलते हैं, ठीक है। तो ये बना लेता है, ईथर का निर्माण करता है। अब नीचे अगर ग्रुप लेके बात करें तो C two H five single bond O N A, इसको बोलेंगे सोडियम एल्काक्साइड, एथॉक्साइड, ठीक है, क्योंकि सी टू एच फाइव हमने ले लिया है तो एथॉक्साइड। फिर यहाँ पे हमारा X C two H five, अब एक्स की जगह हमें कुछ भी लेना हो ग्रुप तो ले सकते हैं हम, सी एल ले सकते हैं, बी आर ले सकते हैं, एफ ले सकते हैं, आई ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। तो जब इनकी दोनों की अपक्रिया करवाएंगे तो यहाँ से एन ए एक्स ये बन गया और बन गया C two H five O C two H five, ये बन गया एथिल ईथर, ठीक है। तो ये ईथर बन गया हमारा। आगे हम बात करेंगे दूसरी रिएक्शन की, तो दूसरी रिएक्शन हमारी यहाँ पे है, दूसरी रिएक्शन है पोटेशियम नाइट्राइट से क्रिया करने पर एल्किल नाइट्राइल बनते हैं। तो पोटेशियम नाइट्राइल से जब हम क्रिया करवाते हैं, नाइट्राइट ये है हमारा पोटेशियम नाइट्राइट, इससे अपक्रिया जब हम एल्किल समूह की करवाते हैं तो ये बन जाता है एल्किल नाइट्राइट, मतलब एथिल नाइट्राइल, ठीक है। तो C two H five single bond O single bond N double bond O, इस तरह से ये ग्रुप बनेगा और ये हमारा बन जाएगा के एक्स, के एक्स के साथ मिलकर क्या बना लेता है के एक्स, ठीक है। तो के एक्स की हमें कुछ भी ग्रुप, हैलोजन ग्रुप कुछ भी हो सकता है, के सी एल बन जाता है, के आई बन जाएगा या के एफ बन जाएगा, जो आप ग्रुप लोगे एक्स की जगह में, ठीक है। तो इस तरह से ये अपक्रिया पूर्ण होती है। आगे हम बात कर लेते हैं दूसरी अपक्रिया।
तो देखिए जब हम सिल्वर नाइट्राइट से क्रिया करने पर नाइट्रो एल्केन बनती है, जब हम सिल्वर नाइट्राइट से क्रिया करवाएंगे इसकी तो क्या बन जाएगा, नाइट्रो एल्केन बन जाएगी। तो एल्केन की जब हम अपक्रिया सिल्वर नाइट्राइट से करवाते हैं तो नाइट्रो एल्केन बनती है, ठीक है। तो यहाँ पे बन जाएगा नाइट्रो एल्केन और ये बन जाएगा ए जी एक्स। यहाँ पे हम देखिए बात करें अगर यार आर की जब हमने ग्रुप ले लिया सी टू एच फाइव, तो C two H five X, X mean कोई भी हैलोजन ग्रुप और plus A G N O two, इनके साथ अपक्रिया करवाएंगे तो ये बन जाएगा C two H five N O two nitro alkane, मतलब नाइट्रो और एल्केन मीन एथेन, ठीक है, नाइट्रो एथेन। अब ये ए जी एक्स इस तरह से बन जाएगा। तो आगे बात करते हैं दूसरी रिएक्शन की। दूसरी हम अगर करवाते हैं सिल्वर एल्को एल्केनोएट से क्रिया करते हैं तो एस्टर बनता है। तो R single bond C double O A G plus X single bond R की अपक्रिया करवाएंगे तो ये बन जाएगा R single bond C double O R और प्लस ए जी एक्स। जब यहाँ पे ग्रुप हम ले लेते हैं सी एच थ्री हमने ग्रुप ले लिया C double O A G, C H three को बोलते हैं मेथिल, ठीक है। और इधर हमने ग्रुप ले लिया एथिल, अलग अलग ग्रुप ले लिया दोनों में। जब हमने एक ग्रुप अलग अलग भी लिया है तो ये बन गया हमारा C H three C double O C two H five, इसे बोलते हैं एस्टर, ठीक है। और ये बन जाएगा ए जी एक्स। इस तरह से ये अपक्रिया संपन्न होती है। आगे अपक्रिया जब हम अमोनिया से अपक्रिया करवाते हैं तो ये बन जाएगा R single bond H H N H two. जब अपक्रिया करवाएंगे तो बन जाएगा R single bond N H two plus H X. जब हम एल्किल एमीन के साथ जब इसकी क्रिया करवाएंगे तो बन जाएगा डाई एल्किल एमीन। तो देखिए यहाँ पे डाई एल्किल एमीन बन रहा है, R single bond X H N H N H two को ही लिख दिया गया है इस तरह से इसको, तो R single bond N H two, ठीक है, उसी को इस तरह से लिख दिया गया है। तो ये जब बनेगा तो क्या बन जाएगा हमारे पास, क्या बन जाएगा, तो ये बन जाएगा एच एक्स और R two N H di alkyl amine, ठीक है। आगे हम जब मैग्नीशियम के साथ इसकी शुष्क, शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्रिया करवाते हैं तो R M G x Grignard अभिकर्मक बनता है। देखिए इसकी अपक्रिया जब हम एम जी के साथ करवा रहे हैं तो ये है, इसको बोलते हैं ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। अब यहाँ पे हम जब ग्रुप ले लेंगे तो ग्रुप हमने ले लिया, सी एल ले लिया एक्स की जगह में हैलोजन, और C two H five alkyl समूह दोनों को ले लिया तो ये बना, और इसके साथ जब हम एम जी की अपक्रिया करवा रहे हैं तो ये बन जाता है, ठीक है। तो इसे ही बोलते हैं ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। तो इस तरह से ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक हमें प्राप्त होता है। आगे वुर्ट्ज अपक्रिया की बात कर लेते हैं। वुर्ट्ज अपक्रिया की बात करेंगे तो जब एल्किल हैलाइड की क्रिया सोडियम के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में की जाती है तो उच्च कार्बन वाली एल्केनें बनती हैं, ठीक है। जब एल्किल हैलाइड की क्रिया सोडियम के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में की जाती है तो उच्च कार्बन वाली एल्केन बनती हैं। जैसे बात करें तो हमने दो ग्रुप ले लिए एल्किल समूह के, प्लस टू एन ए ले लिया तो two R plus two N X बन गया। यहाँ पे भी हमने दो ले लिया, ग्रुप ले लिया आर की जगह में और एक्स की जगह में, C S three C L ले लिया मेथिल क्लोराइड, ठीक है, प्लस टू एन ए अब क्रिया करवाई बन जाएगा टू मेथिल, और ये बन जाएगा टू एन ए सी एल। तो इस तरह से ये बन जाएगा, ठीक है, ग्रुप बन जाएगा हमारा। और ये होती है बुर्ज अपक्रिया, ठीक है। तो ये इम्पोर्टेंट अभिक्रिया है और पेपर में काफ़ी पूछी भी जाती है, तो इम्पोर्टेंट है, इसे लर्न कर लीजिएगा, मतलब याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। इसकी बात करें तो इसे हम एस एन अभिक्रिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एस एन अभिक्रिया भी बोलते हैं। और नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया भी इसे बोलते हैं और इसे एस एन अभिक्रिया भी बोलते हैं। इसे हम बोलते हैं न्यूक्लियोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन भी बोलते हैं इंग्लिश में इसको, ठीक है। तो चलिए हम बात कर देखिए नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया की बात करें तो इसकी डिफिनीशन की बात कर लेते हैं। तो वे अभिक्रिया जिनमें एक नाभिक स्नेही के स्थान पर दूसरा नाभिक स्नेही आता है उन्हें नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं। वे अभिक्रिया जिनमें एक नाभिक स्नेही के स्थान पर दूसरा नाभिक स्नेही आता है उन्हें नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहते हैं या एस एन अभिक्रिया कहते हैं। अब इसकी बात करें तो ये क्रियाएं दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है एस एन वन अभिक्रिया, दूसरी होती है एस एन टू अभिक्रिया। एस एन वन अभिक्रिया को बोलते क्या है? एकाणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया। अब इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। एस एन वन जो अभिक्रिया होती है, जब तृतीयक ब्यूटिल हैलाइड की क्रिया जलीय के ओ एच से करवाते हैं, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से की जाती है, तो तृतीयक ब्यूटिल एल्कोहल बनता है, ठीक है। तृतीयक यहाँ पे सही नहीं लिखा है, इसे सही कर लीजिएगा। तृतीयक ब्यूटिल एल्कोहल बनता है, तो क्या बनता है? तृतीयक ब्यूटिल एल्कोहल बनता है। ये रिएक्शन करवाएंगे सी एच थ्री का होल होल थ्राइज सी एक्स, इसके साथ अब क्रिया करवाएंगे जलीय के ओ एच की, तो बन जाएगा सी एच थ्री का होल थ्राइज और सी ओ एच, ठीक है। इसे बोलते हैं तृतीयक ब्यूटिल एल्कोहल और प्लस क्या बनेगा? के एक्स। तो इस तरह से इसकी अपक्रिया होती है। अब हम इसकी क्रियाविधि के बारे में पढ़ लेते हैं। इसकी क्रियाविधि देखेंगे क्योंकि इंपॉर्टेंट है इसकी क्रियाविधि, पेपर में कभी कभी पूछ भी ली जाती है। तो क्रियाविधि की अगर बात करें तो यह क्रिया एस वन क्रियाविधि से होती है या दो पदों में होती है। पहले पद में मध्यवर्ती कार्बोकैटायन का निर्माण होता है या धीमी पद में मध्यवर्ती कार्बोकैटायन पर ओ एच निगेटिव प्रहार करती है। यह पद तेज गति से होता है। सबसे पहले ये क्या करती है कि एस एन एस वन क्रियाविधि से होती है इसकी, और दो पदों में होती है। पहले पद में मध्यवर्ती कार्बोकैटायन का निर्माण होता है और दूसरे पद में धीमी पद में, धीमी पद में मध्यवर्ती कार्बोकैटायन पर ओ एच निगेटिव प्रहार करता है, यह पद तेज गति से होता है। दूसरी बात करें तो स्लो धीमे पद में क्रिया कारक का एक अणु भाग लेता है या अतः यह प्रथम कोट की अभिक्रिया है। ये कैसी अभिक्रिया है? प्रथम कोट की, क्योंकि ये स्लो पद में क्रियाकारक का एक अणु भाग लेता है, अतः यह प्रथम कोट की अभिक्रिया है। ध्रुवीय विलायकों की उपस्थिति में ये जो क्रिया होती है वो तेज गति से होती है। अगले पॉइंट की वहीं पे बात करते हैं। एस वन अभिक्रिया का वेग कार्बोकैटायन का स्थायित्व पर निर्भर करता है। और अगले पॉइंट में कि तृतीयक, तृतीयक, ठीक है, तृतीयक, एक मिनट रुक जाइए, ये मिस्टेक है थोड़ा सा, इसे सही कर लीजिएगा। तृतीयक, ठीक है, या यज्ञ यहाँ पे बना लीजिएगा। तृतीयक ब्यूटिल क्लोराइड में तीन अंश कार्बोकैटायन बनता है, जो कि दो अंश या एक अंश कार्बोकैटायन से अधिक स्थायी होता है। अतः तीन अंश हैलाइड में एस वन अभिक्रिया तेज गति से होती है। अतः एस वन अभिक्रिया के वेग का जो घटता क्रम होता है वो इस प्रकार से होता है, तीन अंश बड़ा है दो अंश से, फिर ये दो अंश बड़ा है एक अंश से, ठीक है। अगले उदाहरण की हम बात करें तो ये लिखा है सी एच थ्री का whole thrice C single bond X बड़ा है सी एच थ्री का whole thrice C H single bond X से, फिर ये बड़ा है C H two single bond C H two single bond C H two single bond X के। ये क्रिया में रेसिमीकरण होता है। इस क्रिया में क्या होता है? रेसिमीकरण होता है। इस क्रिया में क्या होता है? रेसिमीकरण होता है। आगे हम बात करें यस एस एन टू अपक्रिया या द्वि अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया इसे बोलते हैं, ठीक है। जब मेथिल, जब मेथिल यहाँ पे मेथिल लिख गया है, सही कर लीजिएगा, मेथिल है यहाँ पे। तो जब मेथिल हैलाइड की क्रिया जलीय के ओ एच से की जाती है तो मेथिल एल्कोहल बनता है। देखिए C S three single bond H की अपक्रिया जब हम के ओ एच से करते हैं तो मेथिल एल्कोहल बन गया और के एक्स बन गया। तो इस तरह से इसकी अपक्रिया होती है और इसकी क्रियाविधि, इसकी क्रियाविधि जो होती है ये क्रिया एक ही पद में होती है। इस क्रिया में आने वाला नाभिक स्नेही जाने वाले नाभिक स्नेही के पीछे से 180 डिग्री के कोण पर प्रहार करता है, जिससे मध्यवर्ती संक्रमण अवस्था बनती है। यह अत्यंत स्थायी होती है। दुर्बल नाभिक स्नेही इसमें से हट जाता है। अतः द्वितीय कोट की अपक्रिया है, क्योंकि क्रिया कारक के दो अणु इसमें भाग लेते हैं। यह क्रिया अध्रुवी विलायकों में तेज गति से होती है, ठीक है। ये जो एस एन टू अपक्रिया होती है ये अध्रुवी विलायकों में तेज गति से होती है। इस क्रियाविधि में अणु के विन्यास का प्रतिपन हो जाता है। और तीसरा अगला पॉइंट, सबसे लास्ट पॉइंट है, तीन अंश हैलाइड में एस एन टू अभिक्रिया सबसे धीमे वेग से होती है, क्योंकि तीन अंश हैलाइड में तीन एल्किल समूह के कारण नाभिक स्नेही को पीछे से प्रहार करने में अधिक त्रिविम बाधा का सामना करना पड़ता है। अतः एस एन टू जो अभिक्रिया होती है वो उसका जो घटता क्रम वेग का होता है वो इस प्रकार से होता है। वन अंश बड़ा है टू अंश से और सबसे छोटा जो अंश होता है वो तीन अंश हैलाइड का होता है, क्योंकि इसमें जो अभिक्रिया की जो गति होती है वो सबसे धीमी होती है। हम इसी संबंधित क्वेश्चन कर लेते हैं। तो इससे संबंधित क्वेश्चन की बात करेंगे। बेंजीन तथा एलिल क्लोराइड में एस वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील होते हैं। जो बेंजीन तथा एलिल क्लोराइड होते हैं वो एस वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील क्यों होते हैं, इसके बारे में मैं चर्चा करनी है इस क्वेश्चन में। तो देखते हैं क्वेश्चन को। देखिए क्वेश्चन हमारा है एस वन अभिक्रिया का वेग कार्बोकैटायन के स्थायित्व पर निर्भर करता है। कार्बोकैटायन जितना अधिक स्थायी होता है एस वन अभिक्रिया उतनी ही तेज गति से होती है। बेंजीन और एलिल कार्बोकैटायन अनुनाद के कारण अधिक स्थायी होते हैं, अतः ये एस वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील होते हैं। तो कारण क्या होता है, कार्बोकैटायन इसका जो होता है वो अधिक स्थायी होता है, इसी के स्थायित्व के कारण ये तेज गति से होती है। अतः जो बेंजीन और एलिल कार्बोकैटायन है वो अनुनाद के कारण अधिक स्थायी होते हैं, अतः ये एस वन अभिक्रिया के प्रति अधिक क्रियाशील भी होते हैं। तो ये कारण है। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास हमारी यहीं से होती है समाप्त। अगली क्लास में हम प्रतिबंध प्रतिम जो प्रतिबिंब रूपी है उसे पढ़ेंगे, प्रतिबिंब रूपी और किरल क्या होता है उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो अगली क्लास में हम इसी के बारे में अध्ययन करेंगे और पार्ट टू जो हमारा है वो यहीं से होता है फिनिश।